हेलो दोस्तों, राधे राधे, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज मैं हमारे ना organic garden में आया हूँ, सब्जियों के खलिहान में। तो दिखाऊंगा अभी आपको हमारे देसी खाद और दवाई का कमाल। तो अगर आप चैनल पर पहली बार हो तो लाइक करना, कमेंट्स करना और शेयर करना, और साथ में ना सब्सक्राइब भी कर लेना दोस्तों। तो आप लोगों के सपोर्ट से मुझे बहुत मदद मिलेगी। तो दिखाता हूँ अभी आपको क्या हुआ हमारे ऑर्गेनिक खाद और दवाई के छिड़काव और खाद से। तो देखना, अभी बताऊंगा आपको चमत्कार। ये देखे दोस्तों, हमारे बैंगन का पौधा है ये। ये ना इस साल का नहीं है, पिछले साल का ये। तो इसको एक साल से ज़्यादा हो गया। तो देखे हमने इस पर दवाई का छिड़काव किया था ना, तो ये देखे फूल आने लग गए इसके बहुत सारे। ये देखिए, और है ना इधर इधर भी आ रहे, ये देखो इधर भी आ रखे, बहुत सारे आ रहे। और इसके ना नए नए पत्ते, ये देखो एक बैंगन भी बनने लग गया। तो और ये खड़ी पत्ता है, सही है तो दिखा दिया था। और ये मिर्चियों के पौधे देखो, इनके भी निकलने लग गए फूल, ये देखो। और ये मैंने देखो पक्षियों के लिए पानी के लिए रख रखा है यहाँ पे, तो इस पे बड़े पक्षी पानी पी लेते हैं। और इधर तो हमने ना खाद डाल के छोड़ दिया अभी। और ये हमारा पुदीना, और इधर वाले बैंगन के भी देखो, ये देखो इधर वाले बैंगन के भी फूल आ रहे हैं बहुत सारे। ये बैंगन भी आ रहे हैं छोटे छोटे। ये देखो इधर भी छोटा सा है और एक ये इधर है। और अभी ये फूल है ना, तो इनके बैंगन बनने बाकी है। ये देखो यहाँ पे बनने लग गया, एक ये बन रहा, और ये मिर्ची है, और इधर भी एक बैंगन। तो इसके भी आ रहे हैं छोटे छोटे। ये देखो ये रहा छोटा सा, ये वाइट कलर का है, वाइट और बैंगनी दोनों मिक्स है इसमें। आधा तो वाइट आता है और फिर उस पर बैंगनी कलर की लाइनें रहती है। ये एक ये रहा। और इधर गेंदे का देखो कैसा फूल आया जारे का। ये मिर्ची आने लगी छोटी छोटी। तो हमने बताऊं दवाई कैसे बनाई थी, तो उसमें थोड़ा सा गोबर और देसी गाय का गोबर और देसी गाय का गोमूत्र है ना, और क्या नाम है, और वह थोड़ा सा है ना, एक है हमारे यहाँ पे एक वह रूखड़ी है, उसको सत्यानाशी बोलते हैं हम। तो उसके पत्ते और नीम के पत्ते ये डाल दिए एक डिब्बे उब्बे बाल्टी बाल्टी में। तो उसको दो पाँच आठ दिन रख दिया, फिर थोड़ा सा मिला के उसमें पानी मिला के इन पे छिड़काव कर दिया। तो देखिए आप लौकी को भी देख सकते हैं, पहले ना इसके चार लौकी आके बंद हो गई थी, मतलब रुक गई थी। फिर है ना अभी वापस देखो इसके नए नए ये पत्तियाँ निकली है और लौकी आने लगी है। देखो ये आ रही छोटी सी लौकी, इधर से दिखाता हूँ पास से आपको। तो ये देखिए छोटी सी लौकी, अभी ज़्यादा बड़ी नहीं हुई, छोटी सी है। पहले तो बड़ी बड़ी आई थी, ये देखो नई नई है ना, बेले चल गई इसके भी। दवाई का छिड़काव किया ना दो तीन बार, पहले बीच में रुक गई, चार लौकी आके और बीच में रुक गई थी। तो फिर दवाई का छिड़काव किया ना तो ये देखो नई नई निकलने लगी इसके। ये देखो कैसी हरी हरी है। इधर भी देखो ये रही नई नई, और छोटी छोटी लौकी भी आ रही है। ये देखो ये रही ये रही, पर ये ना ये पूरी पता नहीं अब जाने कौन सी बड़ी लौकी बनेगी, क्योंकि ये ख़राब भी हो जाती है ना, छोटी छोटी गल जाती है, तो इसलिए नहीं कह सकते भाई सारी लौकियाँ ही आएगी। एक ही आ रही छोटी सी लौकी, इधर देखो, और ये इधर भी है एक, कहाँ गई घेरी, एक एरी। तो अब लौकी आएगी, नहीं तो बीच में रुक गई थी पहले, फिर दवाई का छिड़काव किया ना। और ये है ना मैंने फूलों के बीज डाले थे यहाँ पे, तो ये उग गए, बड़े बड़े हो गए। अब इनको घर पे लगाऊंगा मैं, यहाँ यहाँ भी लगा दूंगा थोड़े बहुत। और ये देखिए इधर भी आ रही है छोटी छोटी दो लौकी, तो ये अब आएगी लौकियाँ, इनके नई नई पत्तियाँ फूटी है ना, निकली है मतलब। तो और ये देखो ये मिर्ची का पौधा है, तो इसके भी बहुत सारे फूल आ गए। ये देखिए इधर भी आ गए, तो अभी इनके मिर्चियाँ भी आएगी। और है ना हमने अभी पानी नहीं पिलाया ना, तो क्या नाम है अब शाम को पिलाएंगे। ये कचरा हो रहा था ना, तो इसको खोद के फिर पिलाएंगे। और दोस्तों ये देखिए पपीता भी पक गई एक, अभी पूरी नहीं पकी, आधी पकी है। इधर से दिखाता हूँ, देखो ये देखो आधी हरी है अभी, तो इसको तोड़ेंगे। देखिए इसके नीचे आ रही है क्या, एक मिली है शायद। ये देखो बड़ी वाली पपीता बहुत बड़ी है। तो देखिए ये इतनी सी मिली है अभी, अब वो बड़ी वाली नहीं पकी, तो इसको तो घर पे लेके चलते। और इधर भी लगी हुई है लौकी, तो इसके नहीं आने लगी अभी। क्या आप आप देख सकते हैं देसी खाद और देसी दवाई का फ़ायदा। देखो ये गंवार फली कितनी लंबी लंबी आई। हमने इसमें और दूसरी दवाई का छिड़काव नहीं किया, केवल घर पे बनाई थी ना वो गोमूत्र गोबर से, तो उसका छिड़काव किया है। तो एक बार तो तोड़ ली हमने, सब्जी बना ली। और ये देखो फिर से आ गई, ये देखो छोटे छोटे पेड़ों के बड़ी बड़ी। तो ये देखे दोस्तों पूरी लदी हुई है ये गंवार फली। ये देखिए इसके भी ना बहुत सारी फलियाँ आ रखी है। और ये हमारे करेले की बेलें हैं, तो इनके ना ये फूल बनने लग गए छोटे छोटे। ये रहा देखो, छोटे छोटे बनने लग गए, अब करेले आएँगे शायद। और ये हमने ना बाद में लगाई थी गंवार, फिर लगाई थी तो ये उग गई। ये देखो दो दो पत्ती की हो गई। और ये है हमारे हरी भाजी लाल री, तो ये भी होगी बड़ी बड़ी, उधर की तो सूख गई। और ये प्याज भी है ना पक्के तैयार हो गए। तो देखिए, ये देखिए ये हो गए, तो इनको भी है ना खो देंगे हम। ये देखो कैसे मोटे मोटे हुए हैं। तो इनमें हमने कुछ भी नहीं डाला, केवल गोबर खाद डाला है बस। और ये यहाँ पे क्या निकला, यहाँ पे शायद हल्दी उगी है ये। तो हमने पहले हल्दी कर रखी थी ना यहाँ पे, तो वह रह गई होगी जमी के अंदर, तो ये निकले है। देखो खोद के देखेंगे फिर इसको। तो ये प्याज हो गई है, देखो ये रे मोटे मोटे। और टमाटर तो ख़त्म हो गए अभी, फिर नए लगाएंगे। नए मैंने ना यहाँ पे बीज लगा रखा है, दिखाऊंगा अभी कहाँ पे। ये रहा, ये देखिए ये टमाटर का बीज है। ये ना बहुत सारे लगाए थे इधर, उगे नहीं ये गर्मी की वजह से। तो देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे ना गोबर की खाद डाल रखी है, फिर इनको है ना इन सब्जियों में डालेंगे। तो ये एक ट्रॉली खाद है, उधर दूसरे खलिहान में से इसमें डाल दी, इसमें पानी चलाते हैं ताकि ये ठंडा हो जाए, नहीं तो गर्मी की वजह से पौधे सूख जाए। हमारी मक्का, अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, कमेंट्स करना, और और सके तो आप भी ना घर पे ये खाद और दवाई का छिड़काव करके प्रयोग करके देखना, फिर रिजल्ट आपके सामने होगा। देखिए मैंने दिखा दिया आपको हमारा रिजल्ट। और ये देखिए मिर्ची के भी है ना, नहीं नहीं ये उगने लगी है, देखो यहाँ पे भी आ रखा है एक फूल, तो नई नई पत्तियाँ निकलने लगी या फिर फूल आएंगे बैंगन के। बहुत अच्छा रिजल्ट मिला बैंगन और लौकी से, बहुत सारे फूल आ रहे हैं ना इसके, इसलिए बहुत अच्छा रिजल्ट मिला इनका। तो धूप बहुत हो रही है ना, तो गर्मी भी बहुत लग रही है। और इधर हमने ना पूरे गीला ही गीला कर दिया ताकि कचरा हो गया है। ये देखिए, तो अब चलते हैं हम घर पे, ठीक है। तो करके देखना ज़रूर प्रयोग बना के, फिर प्रयोग करके देखना, ठीक है। राधे राधे।